नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो आज हम सीखेंगे Resolume Arena में एडवांस आउटपुट का जो सही इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है। तो अगर आप एक वीजे हैं, एलडी ऑपरेटर हैं या Projection Mapping का जो है वर्क करते हैं तो ये वीडियो जो है वो आपके लिए होने वाला है। वीडियो को आखिर में तक देखें और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हम लोग थोड़ा सा जान लें कि Advanced Output होता क्या है। तो resolume में Advanced Output का मतलब है आपका जो वीडियो है कहाँ पर और क्या दिखाना है आपको, मतलब आप उसको अपना जो है इनपुट सेलेक्ट कर सकते हैं कि क्या दिखाना है एंड आउटपुट सेलेक्ट, सेलेक्ट कर सकते हैं कि कहाँ दिखाना है और क्या कैसे दिखना है। सिंपल आउटपुट जो होता है वो होता है कि हमारा जैसे कि हम लोग नॉर्मली कोई भी कुछ कंटेंट प्ले करते हैं और डायरेक्ट जो है वो डायरेक्ट उसके ऊपर प्ले हो जाता है। लेकिन Advanced Output के अंदर आप एक ही वीडियो को अलग-अलग स्क्रीन के ऊपर और अलग-अलग प्रोजेक्टरों के ऊपर और या जो है आपका जो है पैनल जो होते हैं एलईडी के पैनल्स होते हैं उसके ऊपर जो है आप कस्टम तरीके से दिखा सकते हैं। और इसके अंदर आप Slice और Mask जैसे, अ, जो है फिल्टर्स या उनको भी आप use कर सकते हैं। तो चलिए resolume को ओपन करते हैं और देखते हैं आगे इसमें क्या है, एडवांस सेटिंग्स में कैसा ऐसा इंटरफेस रहता है और ये चीज़ आपको कैसे use करना है। तो यहाँ पर आउटपुट पे आता हूँ। मैंने आपको सिंपल डिस्प्ले के बारे में बताया कि यहाँ से जो डिस्प्ले टू जो बात करेंगे तो ये एक सिंपल डिस्प्ले है। यहाँ से हम लोग जो है सिंपल कोई भी कंटेंट प्ले करते हैं तो डायरेक्ट हमारा जो है स्क्रीन के ऊपर प्ले हो जाता है, जिसके अंदर वो कस्टम तरीके से नहीं हो पाता। लेकिन एडवांस सेटिंग्स के अंदर अगर जैसे ही मैं एडवांस सेटिंग्स को ओपन करता हूँ तो यहाँ पर मेरे को कुछ इंटरफेस मिल जाते हैं, जैसे स्क्रीन्स का मिल जाता है, Slice का मिल जाता है, इनपुट मिल जाता है और आउटपुट मिल जाता है। तो इसके अंदर पहला होता है इनपुट सिलेक्शंस। तो इसका मतलब है कि कौन सी लेयर और कंपोजिशंस को लेना है हमने इनपुट के अंदर, कि हम लोग यहाँ, अ, इनपुट सोर्स देखते हैं तो यहाँ पर हमें स्क्रीन्स, कंपोजिशन और लेयर्स वगैरह हमें दिखाई देता है। तो यहाँ से हम लोग कौन सी स्क्रीन्स लेनी है, कौन सा कंपोजिशन लेना है या कौन सा लेयर लेना है। बेसिकली हम लोग यहाँ से अपना कंटेंट डिसाइड करते हैं कि कौन सा कहाँ पर लेना है। और दूसरा बात करेंगे Slice की बात करते हैं। तो Slice का मतलब है कि यह वीडियो, ये जो हम लोग, अ, कंटेंट यहाँ पर बना रहे हैं वो एक्चुअल में दिखाना कहाँ पर है, आउटपुट में दिखाना कहाँ पर है, इसी के लिए हम लोग जो है Slice का इस्तेमाल करते हैं।
और अगर बात कीजिए कि मेरे पास स्क्रीन एक से ज़्यादा है, मान लो मैं दो या तीन स्क्रीन यूज कर रहा हूँ, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, स्क्रीन अलग से बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या है, जैसे बाय डिफ़ॉल्ट जैसे आप न्यू प्रीसेट करते हैं तो यहाँ से एक स्क्रीन आपके सामने आता है, लेकिन अगर आप प्लस के आइकॉन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो है एक स्क्रीन और बन जाता है और उसके साथ में एक Slice और बन जाता है। फिलहाल के लिए मैं ये स्क्रीन को डिलीट करता हूँ, एक सिंपल स्क्रीन की बात ही करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग जो है अपने जो स्लाइसें हैं वो अपने तरीके से कस्टमाइज कर सकते हैं, किस साइज में मुझे बनानी है, इनपुट क्या लेना है, वो सब कुछ मैं यहाँ से सेट कर सकता हूँ। जैसे यहाँ अब बात करूँगा कस्टम तरीके से ये क्रिएट कर पाऊंगा, यहाँ से विड्थ एंड हाइट जो है फिल करके जो है मैं अपनी Slice को बना सकता हूँ, ठीक है। एक तो आपका ये हो गया। दूसरा जो तरीका हो गया, अगर मान लीजिए मुझे अलग से कुछ और स्क्रीन्स लेनी है, कुछ कस्टम तरीके से बनाना है या Projection Mapping के लिए use करना है, तो आप Slice की जगह पर पॉलीगॉन भी ले सकते हैं। तो पॉलीगॉन क्या करता है, पॉलीगॉन आपका जो है इनपुट जो है अपने अकॉर्डिंग कस्टम तरीके से क्रिएट करता है। जैसे यहाँ से मैंने मास्किंग यहाँ की, यहाँ की और कुछ ऐसा किया, कुछ ऐसा किया या कुछ ऐसा किया, या इस टाइप से मैंने इसको क्रिएट कर लिया। तो ये डिजाइन जो है वो आपका कस्टम तरीके से क्रिएट कर पाएगा कि जो है आप इस तरीके से उसको मैनेज कर पाओगे। और इसको यहाँ से आप इनके जो है एरो है जो अपने इनके साइड्स कॉर्नर्स हैं उनको आप यहाँ से एडजस्ट कर पाओगे। जो आप इनपुट में अंदर बनाओगे आपका जो है वो आउटपुट के अंदर भी आपका शो होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप जो है अगर ज़्यादातर जो है यूज होता है कहाँ पर, यहाँ पर यूज होता है आप के जो मतलब जो प्रोजेक्टर स्क्रीन्स या Projection Mapping के अंदर काम आता है, वहाँ पर ये चीज़ें ज़्यादातर आपके यहाँ पर यूज होती है। तो चलिए यहाँ पर तो आपका ये चीज़ें होगी। Then उसके बाद यहाँ पर आती है मास्किंग। तो अगर आप इस पॉलीगॉन की जगह पर मैं यहाँ से प्रीसेट करता हूँ और न्यू बनाते हैं, और यहाँ से मैं अगर use करता हूँ आपका मास्किंग, तो यहाँ से आप कस्टम तरीके से Mask use कर सकते हो। आपको किस शेप के अंदर चाहिए, यहाँ पर ऑलरेडी तीन चार पांच शेप बनी हुई है, आप इनका इनको जो है कस्टम तरीके से use कर सकते हो आउटपुट के अंदर, इनपुट के अंदर, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि सॉरी जो है इनपुट के अंदर use कर सकते हो और जैसा वैसे ही ये आउटपुट आपको जो है आउटपुट के अंदर शेप्स दे देगा। दूसरा बात करूंगा कि अगर इनके अलावा अगर यहाँ पर आपके पास काफ़ी शेप्स है, राउंड में है, जो है ट्राइंगल्स के अंदर है, हेक्सागोन के अंदर है। और अगर आप किसी शेप को कस्टम बनाना चाहते हैं, कस्टम तरीके से एडिट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप कस्टम तरीके से जो है Mask भी किसी जो है Slice के ऊपर बना सकते हैं। अभी ये भी मोस्टली जो है हमारा Projection Mapping के भी अंदर काम भी आता है और वैसे भी हम लोग इसके अंदर इसको यूज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले जो है मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा जो है कि आप जो है LED mapping का जो है पूरा का पूरा कोर्स जो है वो फ्री में जो है आप सीख सकते हैं, लर्न कर सकते हैं, जिसके लिए सिर्फ आपको जो है चैनल को ज्वाइन करना पड़ेगा और जो आपको जो है चैनल का मेंबर्स बनना पड़ेगा, जिससे जो है आप जो है पूरा का पूरा जो है कोर्स जो है फ्री ऑफ कॉस्ट आप ले पाएंगे और वहाँ से जो है आप प्रॉपर तरीके से फुली मैपिंग का जो है कोर्स सीख सकते हैं। तो चलिए अब मान लीजिए आपके पास दो प्रोजेक्टर है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ से मैं एक बार न्यू कर लेता हूँ। तो अगर अब प्रोजेक्टर दो है या आपके पास दो अलग-अलग स्क्रीन्स लगी हुई हैं तो उसके लिए आप कैसे यूज़ करेंगे, तो उसके लिए यहाँ से जो है आप जो है स्क्रीन टू कर सकते हैं। बट इसके लिए आपको एक चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा, स्क्रीन टू कर सकते हैं इसका मतलब आपके पास जो है आपके लैपटॉप के अंदर आउटपुट भी दो होना चाहिए। अगर आपके पास दो आउटपुट्स नहीं होंगे तो आप इसको नहीं यूज़ कर सकते। हम लोग स्प्लिटर वगैरह यूज़ करके दो अलग-अलग प्रोसेसर या अलग-अलग दो प्रोजेक्टर या दो अलग स्क्रीन जो है वो टेस्ट नहीं कर सकते। या तो हम एक ही प्रोसेसर पे काम करेंगे, स्क्रीन वन पे ही काम करेंगे, या स्क्रीन टू के ऊपर काम करेंगे। दो स्क्रीनों पे काम कर रहे हैं तो it's mean इसका मतलब ये है कि जो है आपके पास में जो है दो कम से कम आउटपुट होना चाहिए आपके लैपटॉप के अंदर। अगर दो आउटपुट होगा तो तभी जो है आप जो है इसके अंदर स्क्रीन दो को जो है इस्तेमाल कर पाएंगे। तो अब उसके बाद मास्किंग की बात हो गई है, यहाँ पर स्क्रीन्स की बात हो गई है, तो स्क्रीन के बाद में तो सबसे पहले एक चीज़ और मैं आपसे कहना चाहूँगा, तो जब भी आप इसको जो है आउटपुट वन और टू देखते हैं तो आप जो है अपने पहले लैपटॉप से जो है दोनों चीज़ों, दोनों प्रोसेसर को कनेक्टेड कीजिए। कनेक्टेड करने के बाद जो है यहाँ पर आप देखें डिस्प्ले टू शो हो रहा है और उसके बाद में जो है यहाँ पर डिस्प्ले थ्री भी शो होगा। तो जैसे जैसे डिस्प्ले टू और डिस्प्ले थ्री शो होगा वैसे वैसे ही आपने यहाँ पर देखना है कि जो है आपका डिस्प्ले थ्री शो हो रहा है। Then उसके बाद जो है आप सारा का सारा एडवांस सेटिंग में आने के बाद आप जो है इसकी सेटिंग कीजिए। तीसरी बात और बोलूँगा।
और यहाँ Advanced Output में आने से पहले यहाँ आउटपुट में भी आप देख लें, फुल स्क्रीन की जगह पे यहाँ पे आपका डिस्प्ले थ्री भी शो होना चाहिए। जैसे अभी मेरे पास जो है एक ही जो है प्रोसेसर जो या मॉनिटर कनेक्टेड है तो एक डिस्प्ले टू दिखा रहा है, लेकिन अगर जब तक आपका डिस्प्ले यहाँ थ्री नहीं दिखाएगा it's mean आपकी दो स्क्रीन कनेक्टेड नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो जब तक यहाँ पर आपका जो डिस्प्ले शो नहीं करेगा तो आपका Advanced Output पे भी कोई भी वर्क नहीं हो पाएगा। और सबसे जो एंड के अंदर मैं आपको टिप्स दूंगा बहुत इंपॉर्टेंट, वो ये है कि यहाँ से आप टेस्ट पैटर्न को जो है ऑन करके, ठीक है, टेस्ट पैटर्न को जो है आप टेस्ट कार्ड को जो है ऑन करके एक बार स्क्रीन को प्रॉपर तरीके से चेक जरूर कर लें कि आपकी जो है पूरी की पूरी स्क्रीन जो है किस टाइप से कॉन्फ़िगर है, किस तरीके से कॉन्फ़िगर है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप देखना ज़रूरी है। जैसे मान लो कि यहाँ पर टेस्ट पैटर्न का मतलब ये बताता हूँ, जैसे मान लो थोड़ा सा डीपली हम बात कर सकते हैं कि इनपुट के अंदर और आउटपुट के अंदर देखिए सेम आपका यहाँ पर व्यू आ रहा है। तो अगर मैं Slice वन की बात करूँ और इनपुट और आउटपुट सेम आ रहा है, लेकिन मुझे क्या चाहिए, अगर मान लीजिए मेरे पास दो स्क्रीन अलग अलग लगी हैं तो मैं यहाँ से जो है एक स्क्रीन को यहाँ हाफ डिवाइड कर लेता हूँ, ठीक है। ये मैंने स्क्रीन हाफ डिवाइड की और आउटपुट में मुझे देखिए हाफ पैटर्न जो है वो नज़र आ रहा है इस टाइप से। और दूसरा जो स्क्रीन टू की बात करूंगा तो स्क्रीन टू में अंदर भी यही होगा, लेकिन मुझे क्या है कि यहाँ का जो है सॉरी इनपुट में जाकर मुझे इसका हाफ सेलेक्ट करना पड़ेगा यहाँ तक। तो ये पार्ट जो है मेरा स्क्रीन डिस्प्ले नंबर टू पे आ, आ रहा है और ये जो है स्क्रीन वन पे आ रहा है। तो अगर आप देखना चाहेंगे तो ये देखेंगे कि यहाँ पर जो पार्ट नंबर टू है, जो आपके टेस्ट कार्ड का पार्ट है, वो यहाँ पर टू नंबर स्लो हो रहा है और यहाँ पर जो है वो एक नंबर शो हो रहा है। तो इसका मतलब है अब अगर आप विजुअल्स कोई भी प्ले करेंगे तो आपका जो है वो स्क्रीन नंबर वन और स्क्रीन नंबर टू पे जो है बीच के अंदर से बिल्कुल जो है डिवाइड हो जाएगा, जो है टेस्ट कार्ड जो है वो डिवाइड हो चुका है। और ऐसे ही अगर मान लीजिए आप चार स्क्रीन्स यूज करते हैं तो चार स्क्रीन्स में भी आप इस टाइप से टेस्ट कार्ड ये यूज कर सकते हैं, एक पे ये किया एंड दूसरे नंबर पे जो है वो आपने ये कर दिया, दो स्क्रीन आपकी डिवाइड हो गई है। और तीन स्क्रीन नंबर जो अगर आप तीन लाना चाहें यहाँ तो तीन नंबर स्क्रीन पे जो है इनपुट में जाकर आप यहाँ से आ, कुछ इस टाइप से इस पार्ट को जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। और स्क्रीन नंबर चार की बात करूं, अगर स्क्रीन नंबर चार है तो चार नंबर जाकर आप जो है इसको यहाँ से यहाँ तक। तो अब मेरे जो है टेस्ट कार्ड जो है वो चार पार्ट के अंदर डिवाइड हो चुका है। चार पार्ट्स का मतलब है कि one two and three and four. अब चार के इनपुट तो आपके आपने जो है सिलेक्ट कर दिया, डिवाइड कर दिया। वही सेम अगर मैं आउटपुट की बात करूं तो आउटपुट पे आप चेक कर सकते हो कि अलग-अलग स्क्रीन के ऊपर अलग-अलग पैटर्न जा रहा है, ठीक है। तो ये आप चेक कर सकते हो वन और टू और थ्री एंड फोर, ये चारों के चारों पैटर्न पे अलग-अलग जा सकता है, जा रहा है। तो अब अगर आप, आपके पास एक लार्ज स्क्रीन लगी है तो उसको जो है आप इनपुट में यहाँ इस तरह से डिवाइड करके चार प्रोजेक्टर या चार प्रोसेसर से जो है आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो। और कॉन्फ़िगर करने के बाद जो आपके पास सामने विंडो आएगी वो आपकी एक ही विंडो बनेगी। तो आज आपने सीखा कि Resolume Arena में एडवांस आउटपुट को कैसे सेट किया जाता है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करके जाएं, और अगर कोई सवाल और कम, आपका क्वेश्चन है तो वो प्लीज़ कमेंट बॉक्स के अंदर डालें, तब मैं आप उस जो है क्वेश्चन का पूरा कोशिश करूंगा कि मैं उस क्वेश्चन का जो है आपको जवाब दे पाऊं या उसके ऊपर एक जो है वीडियो बना पाऊं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए happy VJing, thank you for watching.